हेलो दोस्तो, वेलकम टू इस न्यू सिरीज I hope कि आपने मेरी MVC 5 टुटोरियल की पूरी सिरीज को देख लिया होगा अगर आपने नहीं देखा है या फिर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो मैं आपको recommend करता हूँ कि मैंने एक MVC 5 का पूरा टुटोरियल बना रखा है इस scratch से पहले आप उसको देखे और उसके बाद में यहां से इस सिरीज से आप continue करना है तो इस सिरीज में हम क्या क्या सीखने वाले हैं MVC को सीखने के बाद में कुछ ऐसे concepts होते हैं जहां पर आपको problem आती है वो सारे concepts हम इस सिरीज के अंदर cover करने वाले हैं अगर मैं example की बात करूँ तो देखो हमने HTML helpers को अपनी MVC 5 की series में cover किया था बट फिर भी बहुत सारे developers को problem आती है कि हम कैसे drop down list को बना सकते हैं या फिर कैसे हम view models को use कर सकते हैं ऐसे ऐसे बहुत सारे examples हैं जिसमें कहीं ने कहीं challenges आते हैं तो ये पूरी series उन्हीं चीजों के लिए है जिस भी concept में आपको कोई भी problem आती है तो आप मुझे comments के थूरू बता सकते हो और वो सारी चीजे हम इस series के अंदर one by one cover करने वाले हैं तो इस series का main purpose यही है कि जो भी आपको concepts में किसी में doubt है वो concept आप मुझे comments के अंदर बता सकते हो और हम बाद में उस concept के ऊपर एक वीडियो मनाएंगे जिससे सारी चीजे सभी को के लिए आराम से हो जाएंगे और सबसे जरूरी बात अगर आपने इस channel को subscribe नहीं किया हुआ है तो आप चैनल को subscribe जरूर कीजिए आप वीडियो को like कीजिए, comments कीजिए और share जरूर कीजिए तो चलिए देखते हैं एक नए concept MVC5 के बारे में नेक्स वीडियो में Thank you for watching